तो 2024 के अंदर अगर आपको भी चाहिए एक ऐसा इलेक्ट्रिक स्कूटर जो कि एक लाख रुपए के अंदर मिल जाए, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आज बताने वाला हूँ टॉप फाइव ऐसा इलेक्ट्रिक स्कूटर जो कि आज की डेट में आपको एक लाख रुपए के अंदर देखने को मिल जाती है। और ये सारे इलेक्ट्रिक स्कूटर्स ब्रांडेड कंपनीज की तरफ से आती है, तो काफी लंबे समय तक ये स्कूटर्स आपका साथ निभाने वाली है। तो फिफ्थ पोजीशन पर है एम्पियर नेक्सस। अब प्राइस की अगर बात करें तो ये जो स्कूटर है ये एक लाख रुपए से थोड़ा सा ज्यादा प्राइस में आपको देखने को मिल जाती है, लेकिन उतना भी ज्यादा नहीं है कि आप लोग इसे अफोर्ड नहीं कर सके। इस स्कूटर में दो वेरिएंट्स आपको देखने को मिल जाती है। पहला वाला जो वेरिएंट है वो आपको एक लाख दस हजार रुपए में देखने को मिल जाएगा और जो दूसरा वेरिएंट है वो आपको एक लाख बीस हजार रुपए में देखने को मिल जाती है। बैटरी पैक की अगर बात करें तो थ्री किलोवाट आवर का बैटरी पैक आपको इस स्कूटर में देखने को मिल जाती है। मोटर की अगर बात करें तो 4.2 किलोवाट का मोटर आपको इस स्कूटर में देखने को मिल जाती है। साथ ही इस स्कूटर का जो Build Quality है वो भी अच्छा आपको देखने को मिलता है इस प्राइस सेगमेंट के अंदर। और इसका जो बेस मॉडल है उस पर भी आप जा सकते हो, वहाँ पे आपको टच स्क्रीन वगैरह देखने को नहीं मिलता, लेकिन बैटरी और मोटर जो है आपको सेम देखने को मिलता है दोनों ही वेरिएंट्स के अंदर, उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। टॉप स्पीड की अगर बात करें तो इस स्कूटर में 80 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड देखने को मिलती है और दोनों ही वेरिएंट्स में टॉप स्पीड सेम रखा गया है। चलिए अब फोर्थ पोजीशन की बात करें तो फोर्थ पोजीशन पर आ जाता है Ather Rizta electric scooter. Battery pack की अगर बात करें तो 2.9 किलोवाट आवर का बैटरी पैक आपको स्कूटर में मिलेगा, जो कि आईटीसी रेंज प्रोवाइड करती है 125 यानी 125 किलोमीटर की। इस स्कूटर में भी आपको एक मिड ड्राइव मोटर देखने को मिलती है जिसका पीक पावर है 4.4 किलोवाट की और टॉप स्पीड की अगर बात करें तो 80 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड आपको इस स्कूटर में देखने को मिल जाती है। और ये स्कूटर जो है एथर एनर्जी की तरफ से आने वाला पहला फैमिली इलेक्ट्रिक स्कूटर है। और इस स्कूटर का जो सीट है ये काफी ज्यादा बड़ा दिया गया है, काफी चौड़ा सीट आपको देखने को मिलती है। बस इस गाड़ी का कमी एक ही है, इसका Charging Time को लेकर 8 टू 8.5 आवर्स का टाइम लग जाती है इस गाड़ी को 0 टू 100% चार्ज होने में। तो Charging Time थोड़ा सा ज़्यादा आपको देखने को मिलती है, क्योंकि इस गाड़ी के साथ जो चार्जर आपको मिलती है वो सिर्फ 350 वाट का दिया जाता है। प्राइस की अगर बात करें तो इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख टेन थाउजेंड यानी एक लाख दस हजार रुपए। चलिए अब अगर थर्ड पोजीशन की बात करें तो यहाँ पे आ जाता है टीवीएस आई क्यूब का बेस वेरिएंट। स्कूटर में आपको 2.2 किलोवाट आवर का बैटरी पैक देखने को मिलती है और रेंज की अगर बात करें तो 75 किलोमीटर की रियल वर्ल्ड रेंज आपको स्कूटर में मिल जाती है। मोटर की अगर बात करें तो 4.4 किलोवाट की एक BLDC motor का यूज किया गया है इस स्कूटर में और 78 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड आपको इस स्कूटर में देखने को मिल जाती है। अब ये स्कूटर क्योंकि बेस वेरिएंट है टीवीएस आई क्यूब सीरीज का, तो इसमें आपको कोई भी टच स्क्रीन और फैंसी फीचर्स देखने को नहीं मिलेगा। और Charging Time की अगर बात करें तो दो घंटे के अंदर ये स्कूटर जो है 0 टू 80% चार्ज हो जाती है और 2.5 आवर्स से लेकर 3 आवर्स के अंदर ये स्कूटर जो है 0 टू 100% तक चार्ज हो जाती है। प्राइस की अगर बात करें तो इसका एक्स शोरूम प्राइस है 95,000 रुपीज। चलिए अब अगर सेकंड नंबर पोजीशन की बात करें तो यहाँ पे आ जाता है हीरो वीडा वी वन प्लस।
ये स्कूटर जो है काफ़ी स्पेशल है क्योंकि इसमें आपको एक रिमूवेबल टाइप बैटरी पैक देखने को मिल जाती है, जिसको आप इजीली निकाल के घर पे ले जाकर भी चार्ज कर पाएंगे। बैटरी पैक की अगर बात करें तो 3.44 किलोवाट आवर का बैटरी पैक आपको स्कूटर में देखने को मिलती है। रेंज की अगर बात करें तो 100 किलोमीटर का रियल वर्ल्ड रेंज आपको स्कूटर में मिल जाती है। अब मोटर की बात करें तो स्कूटर में आपको साइड माउंटेड मोटर देखने को मिलती है और ये जो मोटर है PMSM type motor है और इसका पीक पावर है 6 किलोवाट की। टॉप स्पीड की अगर बात करें तो 80 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड आपको स्कूटर में मिल जाती है। साथ ही आपको स्कूटर में स्प्लिट सीट्स भी देखने को मिलती है, टच स्क्रीन डिस्प्ले भी देखने को मिल जाएगा और ओवरऑल जो Build Quality है वो भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलती है स्कूटर के अंदर। प्राइस की अगर बात करें तो स्कूटर का एक शोरूम प्राइस है 1,19,000 यानी 1,19,000 रुपए। लेकिन अगर आप फ्लिपकार्ट से ये गाड़ी को लेते हैं और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ तक का डिस्काउंट देखने को मिल सकती है, जिसके बाद स्कूटर का प्राइस ऑलमोस्ट 1 लाख रुपए के आसपास हो जाती है। और ये जो डिस्काउंट है आपको हर टाइम देखने को नहीं मिलती है, कभी-कभी जो है डिस्काउंट बंद हो जाता है। तो अगर आप ये स्कूटर को खरीदने की प्लान कर रहे हो तो आप फ्लिपकार्ट पे एक बार जरूर से चेक कर लीजिए कि कितना प्राइस देखने को मिल रही है। चलिए अब अगर नंबर 1 पोजीशन की बात करें तो यहाँ पे हर बार की तरह है Ola S one X electric scooter. Range की अगर बात करें तो स्कूटर में 190 किलोमीटर की रेंज देखने को मिलती है अगर आप इसका 4 किलोवाट आवर वाला बैटरी पैक वेरिएंट लेते हो। साथ ही आपको स्कूटर में कोई भी टच स्क्रीन देखने को नहीं मिलता है, नॉर्मल 4 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलती है। साथ ही मोटर की बात करें तो 6 किलोवाट का BLDC type motor scooter में मिलती है और टॉप स्पीड आपको स्कूटर में मिलती है 90 किलोमीटर पर आवर की। अब स्कूटर में आपको दो और वेरिएंट्स देखने को मिलती है, 2 किलोवाट आवर बैटरी पैक के साथ और 3 किलोवाट आवर बैटरी पैक के साथ। प्राइस की अगर बात करें तो स्कूटर का जो बेस वेरिएंट है जो कि 2 किलोवाट आवर बैटरी पैक के साथ आती है, उसका प्राइस स्टार्ट हो जाती है 75,000 रुपीज़ से। और इसका जो टॉप एंड मॉडल है जो कि 4 किलोवाट आवर बैटरी पैक के साथ आती है, उसका एक्स शोरूम प्राइस चला जाता है 1,04,000 रुपीज़ तक। तो ये थे टॉप 5 इलेक्ट्रिक स्कूटर जो कि ब्रांडेड कंपनी की तरफ से आज की डेट में आपको मिल जाती है, वो भी 1 लाख रुपए के अंदर। तो आपको इनमें से कौन सा इलेक्ट्रिक स्कूटर सबसे ज़्यादा पसंद आया कमेंट पर ज़रूर बताइए। और अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.